Hello friends, welcome back to NCERT Mantra. हाजिर हूँ फिर से जीके जीएस के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। तो आज की वीडियो में हम UNITED NATIONS, AGENCIES, फंड्स और प्रोग्राम्स को लेकर बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में UNITED NATIONS से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, तो इसी को लेकर आज हम बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले UNITED NATIONS के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जान लेते हैं। सबसे पहले UNITED NATIONS जो है वो कब स्थापित हुआ, उसकी स्थापना कब हुई, स्टैब्लिशमेंट। तो 1945 में जो UNITED NATIONS है वो बना, और डेट भी इंपॉर्टेंट है, 24 अक्टूबर 1945। 24 अक्टूबर 1945 को जो UNITED NATIONS है वो बना था। और UNITED NATIONS में आज वर्तमान में कितने मेंबर्स हैं? तो 193 मेंबर्स हैं। UNITED NATIONS को ये नाम किसने दिया? तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के जो प्रेसिडेंट थे Franklin D Roosevelt, Franklin, Franklin D Roosevelt ने UNITED NATIONS को ये नाम दिया था। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए कि यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट थे फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, जिन्होंने ये जो संस्था है इसको UNITED NATIONS नाम दिया या संयुक्त राष्ट्र नाम दिया। और UNITED NATIONS से पहले, अब जब पहला विश्व युद्ध हुआ 1914 से 1918 में, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई, तो उसके बाद ये ज़रूरत महसूस की गई कि एक ऐसी संस्था होनी चाहिए जो विश्व में शांति की स्थापना कर सके। तो 1919 में लीग ऑफ नेशंस की स्थापना की गई थी दुनिया में शांति की स्थापना करने के लिए। बाद में इसी लीग ऑफ नेशंस को संयुक्त राष्ट्र में परिवर्तित कर दिया गया, UNITED NATIONS में। तो कई बार इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता, क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूनाइटेड नेशन को पहले किस नाम से जाना जाता था, तो आपको पता होना चाहिए लीग ऑफ नेशंस जो UNITED NATIONS है उसकी पूर्ववर्ती संस्था थी। ठीक है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। आगे चलते हैं, अब हम जान लेंगे एक बार कि UNITED NATIONS के जो मेन ऑर्गन्स हैं वो कितने हैं। तो UNITED NATIONS के छः मेन ऑर्गन हैं। पहला है द जनरल असेंबली, दूसरा सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा economic and social council, trusteeship council, international court of justice जिसको आईसीजे भी कहा जाता है, और union, uh, sorry, UNITED NATIONS secretariat. ये छः मेन ऑर्गन्स हैं UNITED NATIONS के। पूछा जा सकता है UNITED NATIONS के कितने मेन ऑर्गन्स हैं, तो छः हैं। और इन छः में ये ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि आपको एक क्वेश्चन दे देंगे कि इनमें से कौन सा UNITED NATIONS का ऑर्गन नहीं है। तीन ऑप्शन यहाँ से होंगे, एक ऑप्शन अलग होगा, आपको चूज़ करना होगा, तो जो अलग होगा वही आंसर होगा। ठीक है, किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि UNITED NATIONS के ऑर्गन कौन-कौन से हैं। साथ ही जब UNITED NATIONS की स्थापना हुई तभी इन छः ऑर्गन्स की भी स्थापना हुई। All the six were established in 1945 when the UN was founded. इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब ये जो छः ऑर्गन थे इनमें से हम सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। सिक्योरिटी काउंसिल में जो टोटल मेंबर्स हैं वो पंद्रह हैं, पंद्रह मेंबर्स हैं, जिनमें से पाँच परमानेंट हैं और दस जो है वो नॉन परमानेंट है, ठीक है। ये जो पांच परमानेंट मेंबर हैं इनके पास बहुत ज़्यादा पावर है। क्या पावर है कि सिक्योरिटी काउंसिल में मान लीजिए कोई भी रेजोल्यूशन आएगा, कोई भी फैसला लिया जाएगा तो उसको रिजेक्ट करने का जो अधिकार है वो इन पांच परमानेंट मेंबर्स के पास होता है, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं। तो सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल पंद्रह मेंबर्स होते हैं, जिनमें से पांच जो है वो परमानेंट मेंबर होते हैं। और वो कौन कौन से permanent members? China, France, Russia, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर में अक्सर पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर नहीं है, आपको चूज़ करना होगा, ठीक है। तो आता है क्वेश्चन काफ़ी। जो दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनको हर दो साल के बाद चुना जाता है, ठीक है। दो, दो ईयर का इनका टेन्योर होता है और दो साल के बाद फिर से इन मेंबर्स को चेंज कर दिया जाता है। और ये जो दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं वो जनरल असेंबली के द्वारा चुने जाते हैं। अब जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं मैंने आपको बताया इनके पास वीटो पावर होती है। सिक्योरिटी काउंसिल में अगर कोई भी रेजोल्यूशन, कोई भी फैसला लिया जाता है तो उसको रिजेक्ट करने का अधिकार ये जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं इनके पास होता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं सिक्योरिटी काउंसिल का। अब हम UNITED NATIONS के मेन ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। जो, जो फैक्ट्स पूछे जाते हैं उन्हीं को लेकर सिर्फ बात की जाएगी। पहला है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक कब इस्टेब्लिश हुआ? तो 1944 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बाद ये जो वर्ल्ड बैंक है वो बना था, ठीक है। वर्ल्ड बैंक को पहले International Bank for Reconstruction and Development के नाम से जाना जाता था, आईबीआरडी। पूछा जा सकता है वर्ल्ड बैंक को पहले किस नाम से जाना जाता था, तो वर्ल्ड बैंक को पहले आईबीआरडी के नाम से जाना जाता था, International Bank for Reconstruction and Development. World Bank का जो हेडक्वार्टर है वो वॉशिंगटन डीसी में है, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, और वर्तमान में 189 मेंबर्स हैं इसमें। अगर कोई चेंज हुआ है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दें। तो 189 मेंबर्स है। जो लास्ट मेंबर ऐड हुआ है वो है कौन है? नौरू। जो नौरू है वो लास्ट मेंबर है जो वर्ल्ड बैंक में ऐड हुआ है। दूसरा ORGANIZATION है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसको हम आईएमएफ के नाम से जानते हैं। तो आईएमएफ की कब इस्टेब्लिश हुआ? 1945 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस। क्योंकि ये जो दोनों है वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, ये दोनों ही ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस से बने थे, तो इनको ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस का ट्विंस कहा जाता है। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस का ट्विंस कहा जाता है। क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये कि ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के जो ट्विंस हैं वो इनमें से कौन है, आपको ऑप्शन दे देंगे। तो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, इनको ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस का ट्विंस कहा जाता है, ठीक है। तो इस्टाब्लिश हुआ है आईएमएफ 1945 में और इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। बिल्कुल सेम ही फैक्ट्स हैं, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे चलते हैं। अगली, अगला जो हमारा ORGANIZATION है वो है वर्ल्ड ट्रेड ORGANIZATION, जिसको हम डब्ल्यूटीओ शॉर्ट में कहते हैं। डब्ल्यूटीओ कब इस्टेब्लिश हुआ? एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे।
फर्स्ट ऑफ जनवरी 1995 को जो वर्ल्ड ट्रेड ORGANIZATION है वो इस्टेब्लिश हुआ और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड। अच्छा, एक चीज़ और, ज़्यादातर जो UNITED NATIONS के जो ORGANIZATIONS हैं उनके हेडक्वार्टर्स जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में ही हैं, ठीक है। और कितने मेंबर्स हैं? तो 164 मेंबर्स जो हैं वो हैं वर्ल्ड ट्रेड ORGANIZATION में। और डब्ल्यू टी ओ में जो लास्ट मेंबर जो ऐड हुआ है वो है अफगानिस्तान, आपको पता होना चाहिए। अक्सर पूछ लिए जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन कि जो लास्ट मेंबर है वो कौन है जो वर्ल्ड ट्रेड ORGANIZATION में ऐड हुआ है। तो वन सिक्सटी फोर्थ जो मेंबर है वो है अफगानिस्तान, जो डब्ल्यू टी ओ में ऐड हुआ है। नेक्स्ट हमारा ORGANIZATION है वर्ल्ड हेल्थ ORGANIZATION, जिसको हम डब्ल्यू एच ओ के नाम से जानते हैं। डब्ल्यू एच ओ कब इस्टेब्लिश हुआ? 1948 में, और इसका हेडक्वार्टर भी है कहाँ? जेनेवा, स्विट्जरलैंड, ठीक है। तो W T O, W H O दोनों के जो हेडक्वार्टर हैं वो स्विट्जरलैंड में है, जेनेवा में। आगे चलते हैं अगले ORGANIZATION की तरफ, international labour ORGANIZATION I L O, important है। स्टैब्लिश कब हुआ? 1919 में, और हेडक्वार्टर कहाँ है? वही जेनेवा, स्विट्जरलैंड। आपको हेडक्वार्टर सबके याद होने चाहिए क्योंकि पेपर में अक्सर ही पूछा जाता है। और अगर मान लीजिए आपको ना आता हो ये, ठीक है, आपको याद नहीं हो रहा है और पेपर में यहाँ से क्वेश्चन आ गया तो तुक्का तो मारना ही होता है, तो आप हमेशा जेनेवा पे तुक्का मारें, 50% चांस रहेंगे कि वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। जेनेवा और वॉशिंगटन डीसी ज़्यादातर यहीं पर ही जो UNITED NATIONS है उनके ORGANIZATION है। लेकिन ये तुक्का उस कंडीशन में है जब आपको ये याद ना हो। वैसे तो आपको ये जो इंपॉर्टेंट ORGANIZATION है वो आपको याद करने है क्योंकि ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो जो I L O है वो 1919 में बना और जेनेवा स्विट्जरलैंड में उसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट है food and agriculture ORGANIZATION F A O, ये भी इंपॉर्टेंट है। इस्टेब्लिश हुआ 1945 में, क्यूबेक सिटी कनाडा में ये बना और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इटली में, इटली के रोम में, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लें इसका। हमारा जो नेक्स्ट ORGANIZATION है वो कौन सा है? यूनेस्को। यूनेस्को की फुल फॉर्म आती है अक्सर, ठीक है। आपको यूनेस्को की फुल फॉर्म याद करनी है जो कि क्या है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ठीक है। आपको ये पूरा फुल फॉर्म याद होना चाहिए। यू से यूनाइटेड, एन से नेशन, ई से एजुकेशनल, एस से साइंटिफिक, सी से कल्चरल, ओ से ORGANIZATION। यूनेस्को की ये फुल फॉर्म है। जो यूनेस्को है वो कब इस्टेब्लिश हुआ? 1945 में हुआ। और यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस, फ्रांस, फ्रांस में है, ठीक है, फ्रांस के पेरिस में। तो ये एजुकेशनल, साइंटिफिक और कल्चरल, अ, फील्ड में काम करता है, जैसे कि नाम से पता चल रहा है। नेक्स्ट जो हमारा ORGANIZATION है वो है इंटरनेशनल मैरीटाइम ORGANIZATION, I M O. ये क्वेश्चन अक्सर पूछा गया है पेपर में, अगर आप देखेंगे तो। जो I M O है वो कब इस्टेब्लिश हुआ? 1948 में। और इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है कि I M O का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर है लंदन, यूके में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर ये जो है ये अक्सर पूछा जाता है पेपर में, तो आप इसको अच्छे से कर लें। आगे हम चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा ORGANIZATION है वो है UNIDO, United Nations Industrial Development Organization. Full form आपको पता होना चाहिए, फुल फॉर्म अक्सर पूछ ली जाती है इन ORGANIZATIONS की। तो यूनिडो की फुल फॉर्म है United Nations Industrial Development Organization, जो कि कब इस्टेब्लिश हुआ? 1966 में। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वियना, ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया है, ठीक है, ऑस्ट्रिया एक देश है, तो ऑस्ट्रिया के वियना में जो यूनिडो है वो उसका हेडक्वार्टर है।
नेक्स्ट जो हमारा ORGANIZATION है वो है international fund for agricultural development. काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। ये स्टैब्लिश हुआ 1977 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है रोम, इटली। ठीक है, आगे चलते हैं। जैसा कि अच्छा एक चीज़ और, जो हमारा एफ ए ओ था, ठीक है, वो भी, उसका भी हेडक्वार्टर रोम इटली में था, और जो हमारा international fund for agricultural development है वो भी रोम इटली में, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। तो हमारा अगला ORGANIZATION है अंकटाड। अंकटाड इसको शॉर्ट में बोलते हैं United Nations conference on trade and development. इसकी फुल फॉर्म अक्सर पूछी जाती है, आपको पता होना चाहिए। तो अंकटाड जो है वो कब बना था? वो बना था 1964 में और इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है हमारा ORGANIZATION UNHRC, United Nations human rights council, UNHRC। तो ये दो हैं, एक है UNHRC और एक है U N, UNHCR, वो हम आगे करेंगे, ठीक है। तो UNHRC full form क्या है? United Nations human rights council, जो कि कब स्टैब्लिश हुआ? 2006 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो ORGANIZATION है वो है UNHCR, जो मैंने अभी बताया। तो दोनों अलग अलग हैं, आप ध्यान रखें। UNHRC क्या है? United Nations human rights council, और UNHCR क्या है? United Nations high commissioner for refugees. तो आप ये बस सी और आर का डिफरेंस है जो आगे पीछे हो रहा है, तो आपको इनकी जो फुल फॉर्म है वो अच्छे से याद करनी है, कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। तो UNHCR establish हुआ 1950 में और इसका हेडक्वार्टर है वही जिनेवा, स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट हमारा जो ORGANIZATION है वो है UNODC। Full form क्या है? United Nations office on drugs and crime. इस, ये स्टैब्लिश हुआ 1997 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वियना, ऑस्ट्रिया, ठीक है। तो ये थे हमारे ऑर्गेनाइजेशंस। अब जो UNITED NATIONS हैं उसके कुछ फंड्स और प्रोग्राम्स हैं, तो उनमें से मैंने जो इंपॉर्टेंट है वो आपके लिए लिखे हैं जो कि पेपर में आते ही हैं। पहला है हमारा UNICEF, the United Nations children's fund, बच्चों के लिए काम करता है, आपको पता ही होगी ये संस्था। स्टैब्लिश हुआ 1946 में, हेडक्वार्टर है इसका New York, United States of America में। अच्छा, इसका एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लें, इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्टैब्लिशमेंट और इनका हेडक्वार्टर अक्सर पूछे जाते हैं, यही क्वेश्चन आता ही है इन, इन ऑर्गेनाइजेशंस में से। नेक्स्ट है UNDP, बहुत इंपॉर्टेंट है, United Nations development programme. Full form तो पूछी ही जाती है इनकी, UNDP की तो अक्सर पूछी गई है पेपर में। तो UNDP establish हुआ 1965 में, हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क, यूएसए। नेक्स्ट चलते हैं UNEP, United Nation environment programme. तो यूनेप का जो है हेडक्वार्टर पूछा जाता है अक्सर पेपर में। स्टैब्लिश हुआ 1972 और जो इसका हेडक्वार्टर है वो है नैरोबी, केनिया, ठीक है। केनिया के नैरोबी में जो इसका हेडक्वार्टर है वो है, तो आपको पता होना चाहिए ये, क्योंकि अक्सर पेपर में आता ही है। हेडक्वार्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इनके।
और UN Habitat last United Nations Human Settlement Programme establish हुआ 1978 में और हेडक्वार्टर है नैरोबी, केनिया। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट UNITED NATIONS के ऑर्गेनाइजेशंस और प्रोग्राम्स। अच्छा, UN हैबिटेट के बारे में एक चीज़ जान लीजिए। Its mission is to promote social, uh, socially uh, and environmentally sustainable development, settlements, development and the achievement of adequate shelter for, for all. Basically ये जो अर्बन एरियाज हैं उनके लिए काम करता है, वहाँ पे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसको बढ़ाने के लिए, सस्टेनेबल ह्यूमन सेटलमेंट के लिए, उस चीज़ के लिए काम करता है UN हैबिटेट। तो ये जो ये जो थे ये इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस और प्रोग्राम्स थे UNITED NATIONS के, जो अक्सर पेपर में पूछे जाते हैं। जब भी UNITED NATIONS से क्वेश्चन आता है तो वो या तो हेडक्वार्टर पूछा जाता है या कब इस्टेब्लिश हुआ ये पूछा जाता है। UNITED NATIONS के जो बारे में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, तो आप इतना कर लीजिए, UNITED NATIONS से कोई भी क्वेश्चन आएगा आप कर लेंगे उसको सॉल्व। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो कैसी लगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो मिलती रहे और आपको समय से नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much.